एक्मा कॉप में आपका स्वागत है। लास्ट वीडियो में आपने देखा कि ऐप को हम प्ले स्टोर से कैसे डाउनलोड करके इंस्टॉल करते हैं, उसके बाद कैसे लॉगिन करते हैं। लॉगिन के बाद दूसरी वीडियो में हमने बताया था कि हम डेली बेस पर पंच इन और पंच आउट कैसे करते हैं। तो अभी इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारी जो ऐप है उसे ओपन करने के बाद आपको डैशबोर्ड पर क्या क्या दिखता है और वो कैसे काम करते हैं। तो देखिए, ये डैशबोर्ड है। आपको सबसे ऊपर केस एलोकेटेड दिख रहा है। इसका मतलब आपको टोटल केस कितने एलोकेट हुए हैं उनका काउंट आ रहा है। उसके बाद टोटल पॉस, जितने केस आपको एलोकेट हुए हैं उनका टोटल पॉस कितना है। तो अभी यहाँ आपको 50 केस एलोकेटेड है, उसका टोटल पॉस है इक्कीस लाख छिहत्तर हजार चार सौ इक्यानवे रुपये। उसके बाद टोटल ड्यू, जितना अमाउंट आपको कलेक्ट करना है। उसके बाद टोटल सीबीसी और LPP, CBC means cheque bounce charge और LPP means late payment penalty, उसके नीचे आता है given in action and work. तो एक्शंस में देखिए कि आपको अभी कितना काम करना है। जितना काम अभी आपको करना है उसमें पहला काम है कि जितनी आपकी विजिट पेंडिंग है, मतलब आपको 50 केस एलोकेट हुए, लेकिन उसमें से 49 केस ऐसे हैं जहां कस्टमर के पास आप अभी गए ही नहीं है, तो वो आपको अपनी विजिट वहां जाके खत्म करनी है। दूसरा है कॉल पेंडिंग, आपके कॉलर्स ने कितने केस पर कॉल ही नहीं किया है, फर्स्ट टाइम जो वन टच कॉलिंग होता है वो किया ही नहीं है, तो आप उनको बोल सकते हैं कि अपने कॉल खत्म कीजिए, तो वो डेटा आप यहाँ से देख सकते हैं। तीसरा है NCT, NCT means not contactable, जिनसे आपके कॉलर्स ने कॉल करके कनेक्ट होने की कोशिश की लेकिन वो उनसे कनेक्ट नहीं हो पा रहे, तो उस केस पर आपको जाके विजिट करना ही करना है। तो वो आप यहाँ से करंट एनसीटी पर भी अगर आप क्लिक करेंगे तो जो एनसीटी के केस हैं, आपके तीन केस का डेटा आपको दिख गया, तो वो आप यहाँ से क्लिक करके और कोई भी एक लोन पेज ओपन करके उस पर जाके अपना फीडबैक यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। फोर्थ ऑप्शन है टुडेज विजिट। आज आपने जितना भी विजिट किया, जितने भी लोन केस पर आप गए कस्टमर के पास, उनका जो आपने फीडबैक अपडेट किया उसका काउंट यहाँ आएगा कि इतने लोन नंबर पर आप गए, आपने इतना विजिट किया। उसके नीचे है टुडेज पीटीपीडीटी। पीटीपीडीटी का फुल फॉर्म है प्रॉमिस टू पे डेट। तो कस्टमर जो आपको पीटीपी देता है उसका काउंट यहाँ आता है, तो यहाँ से क्लिक करके हम वो डेटा निकाल लेते हैं।
आपके कॉलर या सुपरवाइजर कस्टमर से कॉल करके पेमेंट कलेक्ट करने के लिए जो डेट लेते हैं, जो प्लेस लेते हैं, जो टाइम लेते हैं कि कस्टमर कब पैसे देने वाला है, कहाँ से देने वाला है, कितने बजे देने वाला है, वो सारी डिटेल यहाँ अपडेट हो जाती है और वो आप क्लिक करके यहाँ से देख सकते हैं। तो आपको कॉलर से कुछ भी पूछने की ज़रूरत नहीं है। सब कुछ डेटा आपको आपके ऐप में दिख रहा है और यह Real-Time में काम करता है। तो जैसे ही आपके कॉलर पीटीपी सिस्टम पर जनरेट करते हैं, वो आपको मोबाइल ऐप में अपडेट हो जाती है। उससे अगला ऑप्शन है टुडेज पीटीपी वन। एक पीटीपी ब्रेक होने के बाद कस्टमर दूसरी या तीसरी या चौथी पीटीपी ब्रेक होने के बाद कस्टमर जितने भी डेटा देता है वो पीटीपी वन में आती है। इसको हम रीस्केड्यूल पीटीपी भी बोलते हैं। तो यहाँ से पीटीपी वन में जाके हम रीस्केड्यूल पीटीपी का डेटा देख सकते हैं। मतलब यह कस्टमर पहले भी एक बार हमें पीटीपी दे चुका है, लेकिन पीटीपी के टाइम पर कस्टमर ने पैसा नहीं दिया तो उसके बाद कस्टमर ने हमें दोबारा डेट दिया है, तो वो पीटीपी वन का डेटा है। तो हम वहां जाके पेमेंट कलेक्ट कर सकते हैं और उसका फीडबैक अपडेट कर सकते हैं। इससे आगे की प्रोसेस हम अगले वीडियो में बताएंगे। Thank you.